अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको palazzo की कटिंग बताऊंगा दूसरे तरीके से, बिल्कुल एकदम हटके। तो दोस्तों इसको सीखने के लिए वीडियो को आप एंड तक देखें, और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और दोस्तों अगर आपको मेरे पैटर्न चाहिए तो स्क्रीन पे जो नंबर दिया गया है आप उस पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, मैं नाप बताता हूँ जो मैंने लिख रखा है। तो ये देखिए, ये नाप है इसका, इसकी लंबाई है palazzo की पैंतीस इंच, कमर है बत्तीस इंच, हिप है इसकी छत्तीस इंच, थाई है सोलह दूनी बत्तीस इंच। इसको मैंने प्लस कर दिया यहाँ पे क्योंकि इनको थाई से जो है थोड़ा लूज चाहिए, ठीक है। तो इसको हम किस तरीके से कटिंग करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। तो ये नाप अपने सामने इधर रख लेता हूँ, मैं आपको बताता हूँ, इसमें लिख के कुछ समझाने की कोशिश करूँगा। देखिए इसमें छत्तीस इंच हिप है, जब हम palazzo काटते हैं तो इस तरीके से छत्तीस इंच लिखते हैं, इसको हम करते हैं चार जगह, ठीक है। इसको प्लस करेंगे चार से तो ये नौ इंच आएगा। इसमें हम प्लस करते हैं दो इंच, जब ये दो इंच प्लस कर लेंगे तो हमारा नौ और दो ग्यारह इंच आसन होता है हमारा काटने का, ठीक है। मगर हम इसको ग्यारह इंच नहीं काटेंगे, हम इसको क्या काटेंगे, जैसे छत्तीस इंच है, ठीक है, इसको हम प्लस करेंगे नौ से, मतलब चार से, तो ये नौ इंच आ जाएगा। और इसमें हम माइनस करेंगे एक इंच, तो ये रह जाएगा हमारा आठ इंच। इसको देखिए किस तरीके से कटिंग करेंगे वो मैं आपको समझाऊंगा। देखिए इस चीज़ का ध्यान रखना आप कि छत्तीस इंच है, इसको हमने जिस तरीके से हम नॉर्मल कटिंग करते हैं, छत्तीस को हम चार जगह भाग करेंगे तो ये हमारा प्लस, तो हमारा ये हो जाएगा नौ चौक छत्तीस। इसमें दो इंच और आसन हम जब बढ़ाते हैं उसमें तो ये ग्यारह इंच आ जाता है, मगर इसमें हम एक इंच माइनस करेंगे और आसन हमारा फिर भी बराबर आना चाहिए। तो इसको सीखने के लिए दोस्तों आप वीडियो में बने रहें। तो ये देखिए दोस्तों, ये कपड़ा मैंने लिया है इस तरीके से, ये कपड़ा लिया है मैंने दो मीटर इस तरीके से। इसमें हम साइड से पॉकेट भी लगाएंगे। हम इसमें आपको खाली कटिंग की वीडियो बताएंगे, स्टिचिंग की वीडियो हम अभी नहीं बताएंगे आपको। तो देखिए जैसे ये कपड़ा है, ये जोड़ वाला जो कन्नी वाला हिस्सा है, इसको मैं अपनी तरफ रखूँगा ऐसे करके। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे करके इसको बिल्कुल बराबर अच्छी तरीके से एकदम बिछा लेंगे। और बिछाने के बाद में देखिए हम ये निशान लगाएंगे इस तरीके से सीधा एक, जो हमारा ये कपड़ा थोड़ा तिरछा होता है इसको सीधा करने के लिए, देखिए इस तरीके से। अब हमें इसकी लंबाई लेनी है palazzo की, तो इसमें हमें इलास्टिक जो डालनी है वो सवा इंच की डालनी है। तो इस तरीके से पौना इंच हम यहाँ पे ऊपर निकाल देंगे, आधा इंच हमारा मार्जिन में जाएगा। इस तरीके से हम निशान लगाएंगे ये यहाँ पे पैंतीस इंच, क्योंकि इसकी पैंतीस इंच लंबाई है। अब ये देखिए पैंतीस इंच ये है, तो इसी तरीके से इंची टेप को आप रखेंगे तो इसमें जो हमें निशान लगाना है देखिए हिप का, तो हमारी हिप जो है वो छत्तीस इंच है, इसमें हमें नौ चौक छत्तीस करना है, तो इसमें हमें एक इंच माइनस करना है, तो ये आठ इंच पे हम ये निशान लगाएंगे। ये वाला निशान हमारा आठ इंच पे आएगा।
ये देखिए इसको हम इस तरीके से ये सीधा कर देंगे निशान। अब आप सोचते होंगे कि ये चीज़ बहुत कम हो गई क्योंकि इसमें हमें लगाना चाहिए ग्यारह इंच का निशान, ये हमारा यहाँ पे तीन इंच कम हो गया। ये किस तरीके से कवर होगा मैं आपको सारा एकदम वीडियो में समझा दूंगा। ये देखिए इसको हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे और ये हमें जितना भी आपको फोल्ड करना है ये ढाई से तीन इंच इस तरीके से ये निशान लगा लेंगे। अब ये देखिए हमें क्या करना है, इसके अंदर जो थाई है सबसे पहले हमें थाई का निशान लगाना है, क्योंकि जब थाई लूज होती है तो कुछ लोग जो है ना वो हिप पे से फिटिंग में पहनना वो करते हैं पसंद। अगर आप हिप पे से फिटिंग में पहनना पसंद करेंगे और अगर आपको थाई लूज चाहिए तो इसमें यही तरीका आप अपनाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो देखिए इस तरीके से हम ये निशान लगाएंगे, क्योंकि बत्तीस इंच है तो फ्रंट जो काटेंगे वो सोलह इंच काटेंगे, बैक को थोड़ा सा बढ़ाएंगे इस तरीके से। देखिए अब ये वाला जो निशान है, जैसे कि हम इसके कर्व का जो निशान होता है इसमें हम दो इंच एक निशान लगाते हैं इस तरीके से। इसमें हमें दो इंच नहीं लगाना है, इसमें हमें निशान लगाना है पाँच इंच। ये वाला निशान जो है हमें पाँच इंच लगाना है, दो इंच नहीं लगाना है। तो ये निशान हमारा तीन इंच यहाँ पे बढ़ के लगेगा। अब ये देखिए मैं इसको इस तरीके से ये सीधा कर लूँगा और ये देखिए इसको इस तरीके से ये गुलाई कर देंगे। अब ये गुलाई करने के बाद में क्या है, जैसे कि हमारी छत्तीस इंच हिप है तो देखिए अब यहाँ से जब हमारी सिलाई लगेगी तो ये आएगी इस तरीके से, तो ये हमारी चालीस इंच यहाँ पे तैयार आ जाएगी, चालीस से इकतालीस इंच आपकी ये हिप तैयार आ जाएगी। तो जितनी आपको चाहिए छत्तीस इंच हिप के हिसाब से वो एकदम बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगी। अब ये देखिए इसमें मोरी जो है बिल्कुल स्ट्रेट हम इस तरीके से रखेंगे, ऐसे करके हल्की सी यहाँ से शेप देंगे और मोरी को इस तरीके से हम यहाँ से कर देंगे ऐसे करके। ये देखिए अब ये देखिए जो हमने ये निशान लगाया है, अब इसी के अंदर देखिए मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूँ, जैसे कि हमने ये छत्तीस इंच हिप के हिसाब से हम इस तरीके से लेते हैं, जैसे नौ इंच यहाँ पे और ये निशान लगता है हमारा यहाँ ग्यारह इंच पे। ग्यारह इंच पे निशान लगाने के बाद में देखिए मैं हल्का सा निशान एक बार आपको लगा के दिखाता हूँ, इस तरीके से लगाएंगे। और ये बत्तीस इंच अगर हमने यहाँ से थाई ली है तो सोलह इंच पे ये निशान लगाने के बाद में हमने यहाँ से दो इंच कर दिया। अब दो इंच ये निशान लगाने के बाद में हमने इसकी गुलाई करी यहाँ से इस तरीके से, और ये देखिए इस तरीके से हमने इसकी गुलाई कर ली। अब गुलाई करने के बाद में देखिए हम इसका आसन इस तरीके से नापेंगे यहाँ पे, तो ये आ रहा है हमारा साढ़े बारह इंच। अब ये हमने ये चीज़ जो कम लगाई है तो अब इसमें क्योंकि ये तीन इंच का हो गया, तो देखिए हमने इसकी जो गुलाई इस तरीके से करी है, अब इसको हम करेंगे तो इसका निशान कितना आ रहा है बारह इंच। ये चीज़ अगर आप यहाँ से कम करेंगे और ये चीज़ यहाँ से ज़्यादा कर देंगे और हिप पे से ये फिटिंग आ जाएगी। तो हिप पे से देखिए ये तीन इंच यहाँ से ये पौने तीन इंच आ रहा है, ये इतना कपड़ा और ज़्यादा एक्स्ट्रा हो जाएगा तो ये बहुत ज़्यादा लूज हो जाता है। कुछ लोग इसको पसंद करते हैं मतलब फिटिंग में, ऊपर से फिटिंग में हो, नीचे से लूज में हो, तो आप ये वाला तरीका अपनाएं जो मैं आज बता रहा हूँ। तो ये वाला नहीं बनाएं, ये वाला बनाएंगे तो आपका बिल्कुल एकदम फिटिंग ओके आएगा। अब ये देखिए मैं इसी पे ही आपको कटिंग करके दिखाऊंगा। ये चीज़ मैंने आपको नाप के दिखा दी है। अब यहाँ से देखिए हम इसको इस तरीके से काटेंगे। ये देखिए यहाँ से हम इसको काटेंगे, ये देखिए यहाँ से काट लेंगे। ये देखिए ये हमारा फ्रंट बिल्कुल एकदम कट के तैयार हो गया। जैसे कि उसकी ये गुलाई जो आ रही थी बारह इंच आ रही थी, देखिए अब मैं इसको आपको नाप के दिखाता हूँ। ये भी देखिए पूरा बारह इंच आ रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये बढ़ाएंगे तो आपका आसन जब आप पहनेंगे ये जगह पे तो ये आसन बिल्कुल एकदम परफेक्ट आ जाएगा। अब ये देखिए सेम इसी तरीके से मैं बैक का कपड़ा बिछा लेता हूँ, फिर उसको कटिंग करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों इस तरीके से मैंने बैक का कपड़ा पूरा ये बिछा के और ये निशान इस तरीके से मैंने लगा लिए हैं। यहाँ पे ये एक डेढ़ इंच मैंने उठा दिया है और ये इस तरीके से देखिए एक इंच एक्स्ट्रा करा है यहाँ पे। और ये जो हमें मार्जिन लेना होता है चारों सेटों का, तो दो इंच हमने ये एक्स्ट्रा इस तरीके से रखा है, क्योंकि जब आपके ये सेट इस सेट से जोड़ होगा तो आपको यहाँ पे दो इंच का मार्जिन लेना है, क्योंकि चार जगह पे दो इंच का मार्जिन जाता है। अगर एक ही सेट से है तो आपको एक इंच रख देना है एक्स्ट्रा करके। तो देखिए अब मैं इसको बिल्कुल इस तरीके से बराबर से ये काट लेता हूँ यहाँ से। ये मैंने यहाँ पे इतना काट भी दिया था, ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए ये इस तरीके से देखिए ये ये काटने के बाद में अब ये जो हमने ये काटा देखिए, तो इसका देखिए जो मैंने आपको समझाया था कि हम यहाँ से आसन छोटा काटेंगे तो हमें ये जगह यहाँ पे बढ़ाना पड़ती है, क्योंकि अगर आप इसको छोड़ कम काट देंगे यहाँ से तो ये इतना आसन आएगा। अगर यहाँ से देखिए एक चीज़ और मैं आपको समझा देता हूँ, जैसे हमने ये निशान लगाया, इसको दो इंच ले लेते हैं यहाँ से, तो एक तो हमारी ये थाई नहीं आएगी, थाई हमारी इस तरीके से आएगी छब्बीस इंच की, तो ये थाई हमारी यहाँ से जब फंस जाएगी तो ये आएगा ही नहीं। तो ये इस तरीके से जिनको थाई लूज और हिप्पे से बिल्कुल फिटिंग चाहिए होती है, तो आप इस तरीके से आप कटिंग करें तो आपका प्लाजो की बहुत अच्छी फिटिंग आएगी हिप्पे से भी, और वैसे भी प्लाजो की बहुत अच्छी फिटिंग आती है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।